नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में वापस स्वागत है। आज हम भगवद गीता के अध्याय 17 की प्रबुद्ध शिक्षाओं में गोता लगाएंगे, जिसका शीर्षक है विश्वास का त्रिस्तरीय विभाजन। इस अध्याय में भगवान कृष्ण हमें तीन प्रकार की आस्थाओं और हमारी आध्यात्मिक यात्रा पर उनके प्रभाव के बारे में बताते हैं। अध्याय 17 में भगवान कृष्ण स्पष्ट करते हैं कि विश्वास को व्यक्तियों के गुणों के आधार पर तीन अलग अलग प्रकारों में वर्गीकृत किया जा सकता है। इस प्रकार की विशेषता उनके अच्छाई, जुनून या अज्ञानता के प्रति झुकाव से होती है। भगवान कृष्ण बताते हैं कि विश्वास हमारे विचारों, कार्यों और अंततः हमारे आध्यात्मिक विकास को प्रभावित करता है। इस गहन शिक्षा को स्पष्ट करने के लिए आइए तीन दोस्तों राज, मीरा और रवि की कहानी देखें। राज अच्छाई पर आधारित विश्वास के प्रकार का प्रतिनिधित्व करता है। वह आत्मा अनुशासन, करुणा और परमात्मा के साथ गहरे संबंध का जीवन व्यतीत करता है। राज के कार्य नेक इरादों और अच्छे गुणों से निर्देशित होते हैं। दूसरी ओर मीरा जुनून से प्रेरित विश्वास के प्रकार का प्रतीक है। वह महत्वाकांक्षी है, भौतिक सफलता की इच्छा रखती है और अक्सर अपने कार्यों के परिणामों से जुड़ी रहती है। जबकि वह आध्यात्मिक विकास चाहती है, उसका ध्यान मुख्य रूप से सांसारिक उपलब्धियों को प्राप्त करने और अपनी व्यक्तिगत इच्छाओं को पूरा करने पर है। अंत में रवि अज्ञानता में निहित विश्वास के प्रकार का उदाहरण देते हैं। वह भ्रम, अहंकार और आध्यात्मिक सत्यों की समझ की कमी से प्रेरित है। रवि के कार्य अक्सर स्वार्थी होते हैं, जो उसकी इच्छाओं और परिणामों की अज्ञानता से प्रेरित होते हैं। इस कहानी के माध्यम से हम अपनी आध्यात्मिक यात्रा पर विभिन्न प्रकार की आस्थाओं के प्रभाव को समझ सकते हैं। भगवान कृष्ण हमें अच्छाई पर आधारित विश्वास पैदा करने का आग्रह करते हैं, जहां हमारे विचार, कार्य और इरादे सच्चाई, निस्वार्थता और करुणा के साथ संरेखित हों। भगवद गीता के अध्याय 17 पर विचार करने और राज, मीरा और रवि की कहानी पर विचार करने से हम अपने आध्यात्मिक विकास पर विश्वास के प्रभाव के बारे में अंतर्दृष्टि प्राप्त करते हैं। भगवान कृष्ण हमें उच्च स्तर के विश्वास की खेती करने, सद्गुणों को अपनाने और परमात्मा के साथ गहरा संबंध स्थापित करने के लिए मार्गदर्शन करते हैं। हम आशा करते हैं कि भगवद गीता के अध्याय 17 की यह समीक्षा आपको ज्ञानवर्धक और प्रेरक लगी होगी। आज हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद और हम आपके निरंतर समर्थन की सराहना करते हैं। यदि आपके कोई प्रश्न या विचार हैं तो कृपया उन्हें नीचे टिप्पणी में साझा करने के लिए स्वतंत्र महसूस करें। अगली बार तक ध्यान रखें और भगवद गीता की शिक्षाएं आपको आध्यात्मिक विकास के मार्ग पर ले जाएं। देखने के लिए धन्यवाद।